वेल्कम टू बैलोजी पाडशाला आज की पाडशाला का जो टॉपिक है वो है मैकेटीजम आपडाइजेशन यानि की पाडशन की क्रिया बुक्त आज कोशन इस तरीके से पूछा जाता है और उसी के बेसेस की पूरी ध्यारी चलेगी कि आहार नाल में पाचन की क्रिया का वणन कीजे ऐसे कोशन आएगा या तो आप से यह पूछेगे आहार नाल का सचित्र वणन कीजे या आप से पूछन आएगा कि आहार नाल का चित्र वणनाईए तथा इसमें होने वाली पाचन कीजे का वणन कीजे कुल मिला करके पूरा मेकेनिजम और डाइजेशन हमें पढ़ना है लेकिन बालाजी पाच्शाला को स्टार्ट करने से पहले हम बच्चों के लिए एक कुछ मोटिवेशन मेसेज लेकर आते हैं और आज का मेसेज है बच्चों आपके लिए कि कुछ किये बिना जैजैकार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती इसलिए आप सभी कोशिश करते रहें और आगे बढ़ते रहें जिस तरीके से अगर हम कोशन बताएं कि कोशन अगर कैसे आता है तो आज से डारेक्ट पूछा जाएगा गौट दाइग्राम आप एलिमेंटरी कैनल एड एक्स्प्रेंड दा मेकेनिजम ओफ टाइशन या हिंदी में कहें कि आहार नाल का आहार नाल वह बालिक दिया आहार नाल का सचित रवार्णन कीजे सचित रवार्णन कीजे तथा पाचन की क्रिया विधी को बताईए पूरा कोश्चन इस तरीके से आएगा लॉंग में ठीक है? सिच नंबर में आपने एक कोश्चन आता है ठीक तो अगर हम इसकी बात करें तो ये इस तरीके से कोश्चन आएगा सबसे बहले आपको आहार नाल का डाइगाम बनाना पड़ेगा ठीक है? तो इससे माल लिजे सबसे माल में क्या आपको आपको आफगा प्युचन आपको आपको कि तूरा सैस्व, और चौरा बना लिए एंग, कर दो लाज़ आटी है उ लाज़ आटा लाज़ आटा टुरा लाज़। क्वी एक लगए प्रीज़। कि अट प्रीज़। इस तरीके से कुछ और यहां पर कर देते हैं कि आपको बताने के लिए मैंने लिखा था और इसको थोड़ा सा उपर इस तरीके से कुछ तरीके से कुछ स्ट्रक्चर होता है इसका अगर इसके बात की जाए तो यह जो होता है पार देखें लेवल करने का जो बायोजिकल जितनी भी डाइग्रमेटिक फॉर्म हो कोई भी जित्र हो इसको एक फॉर्म में लिखने का तरीका होता है पहले क्या था पहले क्या अलग है लेकिन अब का जो प्रॉसस से आपको एक ही साइड लेविंग करनी होती है अगर आप राइठ हैं साइड नट करें लेकिन मेरे हिसाब से और और बहुत से जितने थे थे जो एक हम उप्रक नहीं जाया यह जो पार्ट होता है वो लीवर होता है यह जो पार्ट होता है वो पैंक्रियाज होता है यह जो पार्ट होता है वो पिता सुमेक होता है यह जो पार्ट होता है इढ़र साइड यू टेनम होता है ठीक है, यह जो होती है, small intestine होता है, ठीक, उसके बाद अगर बाट की जाए, तो यह इसका e-lum part होता है, ठीक, उसके बाद अगर बाट की जाए, तो यह होता है, ठीक, यहाँ पे होता है, rectum, ठीक, और यह जो होता है, large intestine का सबसे last part होता, ठीक, तो इस तरीके से, चाहो तो इसे अच्छे से arrow बना करके, क्योंकि जितना अच्छा presentation होती है diagram की, उतरे अच्छे marks दिये जाते हैं, ठीक है, तो बहुत बड़ा roll होता है, अब बहुत अच्छे से, इसको आप चाहें, तो box में भी बंद कर सकते हों, और कि है, देखने वाले की नजर में तुरंत बहुत चीज हो दादी हो, फुल मालगी देता है, इस जन्टा होती है, बैद में लालजेकंत, err या, और popul नाकी, तिक आप लिख सकते हैं वैसे नीचे लिखा जाता है आप लिख सकते हैं डाइग्राम ओफ या इस्टक्चर ओफ एलीमेंटिल एलीमेंटिल कहना है एक हिंदी में लिख सकते हैं कि आहार नाल का चित्र तो यह कुछ इस तरीके से इसका स्टक्चर बनता है ठीक है और यह पूरी इसका यह जो सबसे पहला पार्ट होता है माउट यही से डाइजेशन का प्रॉसेस स्टार्ट होता है ठीक इसोफेगस है यह जो पार्ट होता है जिसके तीन लोग होते हैं उसे लीवर कहते हैं ठीक तीन लोग होते से लीवर कहते हैं ठीक यह पंत्रियाज लीफ लाइक की इस्ट्रक्चर होता है यह इस्टूमिक होता है ठीक है यह डुडिन होता है पीर युर्व होता है तो ऑद्यक लन जोशके पिल आता तो ऊसी का पार्ट कोलोन आता है घर मुतार सब्सक्राइब हला कि कोई वह नहीं है आप लिखने को इधहर भी लिख सकते हैं अगर आप पास जगह नहीं मिली लेकिन अगर राइधे शाइट में अठोडों है अव्सीन होता है थीक है वर्मी को परवillon यहां पर एक लास्ट होता है वह उसे कहते हैं सीकम सीकम यह वर्मी फ्रॉम एपेंडिक्स और सीकम जो होते हैं वह बेसिकली जो होते हैं एक वेस्टीजियल आउर्गेन होते हैं अवसेसियंग होते हैं और मनुष्ण में अवसेस के रूप में पाया जाता है जो कभी उनके पूर्म अपर वर्मी फ्रॉम एपेंडिक्स और सीकम पाया जाता है इस तरीके से कुछ इसका डाइग्राम होता है अब हम इसके मेकनिजम की बात करेंगे कोश्टम क्या था कि यहां नाल का सजितरवर्ण कीजिए हमने इसका सजितरवर्ण कर दिया ठीक बता दिया कि यह पार्ट होते हैं ठीक है अगर यहां की बात करें तो माउथ के अंदर ती तिक इसको रब कर दे रहा है अब आप से पूछा जाएगा कोश्चन अहाँ नल का गड़न हो गया अब आप से पूछेंगे मेकनीजम आफ मेकनीजम आफ आप देखो हमने बताया था क्रिया विधी क्रिया साथ में लगी यानि डायूशन क्या है क्रिया है पहले भी हमने बताया था कि साइंसे सिस्टेमेटिक बॉड़ी ऑफ नॉलेज यानि विज्ञान किसी विशे का कमब दध्यान है यहाँ पे कोई भी टर्म होता है उसका लेक्टरली मीन होता है बिना प्राइट के बिना फंडरमेंटल मीन के साइंस बाइटो या किसी विशे की कमब ला करना कठिन होता है यहाँ पाचण की तर्म पाचण की प्राइटिक बढ़न करना है तो जब पाचण की प्रॉड़ी तो बात में पहले तुमें पाचण पता होना चाहिए क्या होगा देखो बेटा, सबसे पहले अगर हम बात करें डाइजेशन की, तो डाइजेशन की बेटा बहुत सी परिवासा है, ठीक, जो बच्चे मान लोग नए होते हैं या पहली बार देखते हैं, तो उनको तीन-चार तरीके समझा जाता है, ठीक है, तो हम भी वही करेंगे, ठीक, फि इतना जानते हैं कि पाचन कोई ऐसे क्रिया विदी है, जिसमें भोजन के जो, भोजन के जो, बड़े-बड़े, बड़े-बड़े अडू है, या कॉम्प्लेक्स हैं उसके, वो छोटे-छोटे, छोटे-छोटे अडूों में तूट जाते हैं, ये बात पता है, ठीक, यही इसकी पहली डिफिनेशन, एक पहाली डिफिनेशन क्या बनेगी, भोजन के अडूं का, भोजन के अडूं का, उसके, उसके जटल अडूं से, जटल अड़ों से सरल अड़ों में अपघटित होने की क्रिया पाचन कहलाती है तो पहली परवासा क्या बनी? भोज प्रदार्तों का उसके जटल अड़ों से सरल अड़ों में अपघटित होने की क्रिया पाचन कहलाती है तो दूसरी परवासा कैसे? देखो भोजन के बड़े अड़ों ठेक का उसके छोटे अड़ों अपघटित होने की क्रिया पाचन कहलाती है भोज प्रदार्तों के बड़े अड़ों का उसके छोटे अड़ों में अपघटित होने की क्रिया पाचन कहलाती है भोजन का या भोजो प्रदार्टों का उसके बड़े अड़नों से छोटे अड़नों में अब घटित होने की क्रिया पाचन कहलातीं तीसरा देखे सबसे बाय लॉजिकल जो लैंगवेज है ये तो समझने वाली बात है देखे भोजे प्रदार्तों का ठिक एंजाइन की सहायता से उसके जटल अड़ों का सरल अड़ों में सरल अड़ों में जटल अड़ों का सरल अड़ों में जल अपगटन पाचन कहलाता है क्या देखें भोजे प्रदार्तों का एंजाइन की सहायता से उसके जटल अड़ों का सरल अड़ों में जल अपगटन पाचन कहलाता है वो जी प्रदार्तों का एंजाइंग की साहता से उसके जटिल अड़ों से सरल अड़ों में जल अप घड़न पाचन कहलाता है यहीं इसकी बाइलोजिकल लाइंग्वेज है तो ठीक अगर जिनको नहीं भी पता अगर वो यह लिख देंगे नहीं कटेगा ठीक है परेशान मत ह होना आप यह बात लिख दो गए नहीं काटिंग हो सकता हो मार्क सम मिले लेकिन काटेगा कोई नहीं थी अगर आप यह बाइलोजिकल डिक में से लिख देंगी बोजी प्रदार्तों का उसके एंजाइंग की साहता से जटल अड़ों का सरल अड़ों में या बड़े अच्छ इस तरीके से कुछ इफिनेशन होती है अब हम बात करेंगे जब हमने इसके प्रॉसस की बात करेंगे चलिए अलब कर देते हैं चलिए फटापट देखते हैं कि सबसे पहला पॉइंट आता है मेकनीजम का फिर जब यह पलभासा लिख लेंगे तो लिखेंगे हाँ नान में पार्चन की क्रिया हो रही कि पार्चन की क्रिया विदी इस प्रकार होती है इस तरह तंबर बन पहला होता है डाइजेशन इन बखकल के यह आपक कर आपकल कर दिख एक तो यहाद समया प्रोसेटेलतों न सबसे पहले लिखेंगे हैं पार्चन की क्रिया विदा रही कि में क्रिया विदी तिक बकल कैविटी से स्टार्ट होती है सचापने पाचन के क्रियाविधी बकल कैविटी मुक गुहा से आरंब होती है फिर लिखोगे क्या लिखोगे लिखोगे कि बकल कैविटी में पाए जाने वाले बकल कैविटी में ऐसे लिखोगे इसमें पाए जाने वाले एंजाइम, टाइलिन, टाइलिन, क्या करता है? यह स्टार्च को मार्टोज में मार्टोज में बदलता है जिसका पी एच 6.5 होता है तो स्टार्च क्या होता है कि इसमें पाए जाने वाले एंजाइम, टाइलिन, जो स्टार्च को मार्टोज बदलता है इसका पी एच 6.5 होता है उसके बाद आप पाइट लिखोगे कि लार में ऐसे लिखोगे बकल कैविटी अगर हम बीसी लिख दें सौट में तो ठीक है बीसी में पाई जाने वाली लार ठीक लार में भोजन जो होता है क्या होता है भोजन क्या होता है मिक्स होता है बकल कैविटी में पाई जाने वाली लार सलाइवा में भोजन क्या होता है मिक्स होता है एक पॉइंट ये लिखोगे उसके बाद आप ये पॉइंट लिखोगे कि इसमें इसमें यानि कि बकल कैविटी में पाई जाने वाली लार पूरी बकल बक्कल कैविटी को नम रखती है बक्कल कैविटी में पाई जाने वाले लाइसो एंजाइम बैक्टेरिया आधी को निंश्ट करते हैं कि इतना आपको डाईजेशनिल्न इंश्टि में लिपना पड़ेगा कि कि पाचन की क्रिया विदी सरप्रथम बकल कैविटी अथारत मुख गुहा से सुरुवात होती है इसमें पाए जाने वाले एंजाइम टायलिन होता है जो स्टार्च को मार्डोस बनाता है जिसका पी-ए 6.5 होता है बकल कैविटी में जो लार होती है इसके साथ भोजन विक्स ह होता है और बकल कैविटी जो होती है लार जो इसने लार पाई जाती है वो पूरी बकल कैविटी को नम रखने का कारे करती है और बकल कैविटी में पाई जाने वाले लाइसो एंजाइन जो होते हैं वो क्या करते हैं बैक्टेरिया आधि को मानने का कारे करते हैं अथार्ष सफाई या क्लीनेस का काम करते हैं ठीक फिर आगे देखिए यह हो गया उसके बाद हम देख लेते हैं आगे इस फासे कंडेक्शन आफुर्ट जो होता है कि अंडेक्शन आफूर्ट में क्या होता है कि सआयता से अब पहले क्या हुआ कि बकल कैविटी वे क्या हुआ सारी सीजे कुछ इसोफेगस की की सहायता से जो फूड मटेरियल होता है वो कहां आ जाता है इस्टुमेक में आ जाता है तो आप लिखोंगे किसमें क्या लिखोंगे की सहायता से फूड मटेरियल भोज़ प्रदाठ इस्टुमेक में आते हैं अथार्थ इसोफेगस जो करता है यहां पर पाचन के क्रिया नहीं होती इसोफेगस भोज प्रदार्थों को निगलने का काम करता है और इसे इस्टुमेक में पहुचा देता है तो इसमें इतनी पॉइंट आपक को निगलने का कारे करता है और इसे इस्ट्रूमेट में पहुंचा देता है ठिक अब बात करते हैं इस्ट्रूमेट की जब अमाशेम की बात आएगी तो इसमें क्या होता है सबसे पहले इसो फैगस से लाया गया भोजन ऐसे दखो दखो इसो अगर इसे फ्लो चाड़ इसो फैगस से लाया गया भोजन इस्ट्रूमेट में आता है सबसे पहले क्या लिख हो गई इस्ट्रूमेट इसो फैगस से लाया गया भोजन इस्ट्रूमेट में आता है अथार्थ यहां पर बिविन प्रकार की तरंगे उपन होती है जो भोज दोधयों को ने कारे करती हैं अथारordin यहां पर विवीनिय टरखारी तरंगे उत्तपन होती है जो भोघन को मथने का कारे करती है जाघो यहां पर कौन सी तरंगे ऊति पर करिस्तलेटिक जो आउसें इन्हें कहते हैं हिंदी में क्रमानु कन चन तरंगे क्रमान कुंचन तरंगे यह क्रमान कुंचन तरंगे जो बेटा होती है यह क्या करती है भोजन को या फूड मतेरियल को मत्ने का काम करती है इसमें पाई जाने वाली गैस्ट्रिक ग्लैंड इसमें पाई जाने वाली जो गैस्ट्रिक ग्लैंड होती है तो इसमें कुछ सेल्स होती है और उन सेल्स में कुछ चीजों का पाचन होता है अब वह हम बताने जाए इतना पाई सौन में आ गया कि इसो फैदर से इस्टोमेक में लाया जाए या परिसलेटिक बेश होगी जो क्रमान कुंचन तरंगेों के भोजन को मतने कारे करती है आप तो इस गैस्ट्रिक ग्लैंड्स में वेटा क्या होता है इस गैस्ट्रिक ग्लैंड में खुछ सेल्स होती है जब से पहले होती है म्यूकस ग्लैंड यह जो म्यूकस ग्लैंड होती है पैटा यह म्यूकस का स्तरावर करती है इस तरावर करती है ठिक फिर और सी और सी नीटिक सेल्ट यह क्या करेंगी 0.5% SEL का इस्तरावर करती है फिर आती है पेप्टिक सल जो पेप्टोन या पेप्टोन या पॉली पेप्टाइड पॉली पेप्टाइड को एब्स्र्ब करती है या उसका स्तरावर ने करेंगे आप्सारवर करती है म्यूकस Gle sus क्या होगी? ऑक्सीनेटिक से 0.5% कसियलका थील्ण करती है और प्हार्टिक सल जो होती है प्हार्टाइड सेल्स करती है कि उसके बात जो ये प्रोसेस काम यहा लग करेंगी और जो होती है पॉलीक्ताइड और प्रेटोर का क्या करती है इसके बाद आगे का प्रोसेस सका घर करते हैं क्या खैज़ अब ही दखर नहीं में बेलिग दें ताकि याद है ठीक, पक्तल कैविटी, ठीक, फिर इसोफैगस, फिर इस्टुमेट, ठीक, अब आम लोग बात करेंगे ड्यूडे नम की ठीक, ड्यूडे नम में पाए जाने वाले, ड्यूडे नम में पाए जाने वाले कि बाए जूस और पंक्रियेटिक जूस के द्वारा कई सारे भोजिप्रदार्तों का ठीक है, क्या होता है, पाचन होता है, ठीक, और इनके कई सारे पाचन के क्रिया विधी में क्या होते हैं, कारे होते हैं, तो हम यह प्रोसेस लिखेंगे, कि डाए जूस और पंक्रियेटिक जूस के तरह कई प्रकार के जूस का इस्तरावर होता है, जो पाचन की क्रिया में सहायक होते हैं, सबसे पहले बात करेंगे, बाइल जूस की, हमने आपको बताया था कि जो बाइल जूस होता है, पित्र वेस जो होता है, यह क्या करता है, इसमें कोई भी एंजाइम नहीं होते हैं, ठीक, सबसे पहले यही बात लिखी जाएगी, आप से औप्जेक्टिव कोशन में पूछा जाता है, कि पित्रस क्या है, ठीक है, एंजाइम है या नहीं है, प्रोटीन है या नहीं, तो इसमें कोई भी एंजाइम नहीं होता है, लिखेंगे, कि बाइल जूस या पित्रस में कोई बाइल जूस में एंजाइम ना होने के कारण भी ये पार्चन की क्रिया में महत्वूर्ण भूमिका निभाता है। बाइल जूस में एंजाइम ना होने के कारण भी ये पार्चन की क्रिया में बहुत बड़ा रोल निभाता है। सबसे पहले ये क्या करता है। कि यह भोजन को कि शारी माध्या में बदलता है कि उसके बाद यह क्या करेगा कि वसा कि आधिका अब सोशन करता है ठीक उसके बाद क्या करेगा उस सर्जन का कुछ जो फूड ऐसे वाटेल होंगे उनको एसक्रीट करने मुलन निकालने का काम करेगा अलग कर देगा उसे उस सर्जन का कार्य करता है तोछा कि यसके इतनी कुछ इसके यह और बाइल दूस तो बाइल जूस क्य आतकत्र में ओस ना होने के करण दो नियए क्या करता है वोजन को छल आρχबना निकांद बचत्ता ऊबसा आदिका करता है शर्जन करता और यह बैक्टेरिया आदी को पेकेडिया आदी को ठीक है यह मारता है और इसका जो पीच होता है वो 8.8 होता है ठीक है 8.8, 7.0 से 8.8 के बीच में इसका पीच होता है तो बाइल जूस एंजाइम नहोते हैं पाचन की दिरिया में एक कामगर भोजन को छारी माध्यम बलेगा वसा आदी का सोसर करेगा उस सर पेंक्रेटिक जूस की बात करते हैं इसको रफ कर देते हैं अगर हम पेंक्रेटिक जूस की बात करें देखे लिखावे हुआ है तो पेंक्रेटिक जूस में कई प्रकार के प्रोटीन ठीक और एंजाइम का क्या होता है पाचन होता है ठीक देखें कई प्रकार के प्रोटीन का पाचल होता है और कुछ कनवर्जन होता है यहां पर क्या होता है कीमो टिपसी नोजन टिपसीन की साइता से कीमो टिपसी में बदलता है ठीक टिपसी नोजन टिपसी टिपसी नोजन यहां पर बेटाएट इंटेरो काइनेज है ठीक है तो कीमो टिपसीनोजन इंटेरो काइनेज सी प्रेजंस में कीमो टिपसीन बदलता है ठीक है तो एक और होता है एमाइल लॉफसिन यह जो एमाइल लॉफसिन होता है बटा यह प्रेजंस में लेखता है ज़्यादस लेखता है यह सारे ऐसे लिखें इस स्टार्ज को एमाइल लॉफसिन एमाइल लॉफसिन क्या करता है मैल्टोस में बदलता है तो इस तरहीके से क्या करता है यह क्या होता है अक्री अवस्थान होता है क्या लॉफसिन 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 जो होता है सक्री अवस्था में बदलता है उसके बाद अगर हम बात करें इसकी तो इसको रफ कर देते अब जो इसका पार्ट आता है वो आता है कि दाइजेशन इन इलम में सबस्सक्राइज होता है कि कि यह पर emissions होते हैं और उनके 125 फूट पौर्मेशन होता है यह होता है और स्धियेशन होते हैं अगर हम एंजाइम की बात करें, ठीक है, थोड़ा सा यहां पर लिख दे रहें, गूड इस्टेप की बात करें, ठीक, और प्रोडेक्ट की बात करें, ठीक, तो यहां पर ऐसा होता है, कि एंजाइम बेटा होता है, जैसे माली जे एक एंजाइम होता है, आरजी नेज, ठीक है आजी नेस का पूर्ड इस्टाफ होता है आजी नाइन ठीक यह आजी नाइन क्या करता है यूरिया प्रोडेक्ट बनाएगा ठीक है फिर अगर हम बात करें अगर हम बात करें एक और एंजाइम की माल्टेज पैटा हमने बताया था कि अगर किसी पे एज आता है तो उसका मुदलब क्या होता है कि वो एंजाइम है ठीक है तो याज रखेगा देखिया एंजाइम लिखा भी है यह जो माल्टेज होगा इसका फूर्ड इस्टप क्या हो इससे गेलेक्टोस और माल्टोस दोनों ही प्रोडेक्ट बनेंगा थेक उसके पाद अगरं बाद करें तो एक ये और होता है ये ये जो होगा कि यह ग्लू Box और ये ग्लूकोस का फॉर्म करेगा फुक्त्रेज होता है यह फुक्तोस और यह सूक्रोस और फुक्तोस और फुक्तोस दोनों प्रोडेक्ट्स को बनाता है तो इस तरीके से इसका कुछ फॉर्मेशन होता है अरजिनाइग क्या करेगा इसका फुडिस्ट्रेज होता है यूरिया प्रोडेक्ट्स क्या होगा इसका फुडिस्ट्रेज माल्टोस होगा और फॉर्मेशन होता है इसका फुडिस्ट्रेज होता है इसका फुडिस्ट्रेज और फॉर्मेशन होता है इस तरीके से इलियम में काम करता है उसके बाद अगर हम बात करें तो यह इसको इसको जितना भी जो बकल कैविटी से स्टार्ट हुआ कि यह डियाय में आया इलियम से वाइगा अभी जो लाज्ज इस्ट्रेश में गाएगा तो को सीकम के लिए कैसे लिखेंगे यह बटा M लिखा हुआ है यह बताएंगे कि जो सीकम होता है वो मनुष्य में एक प्रकार का अवशेसी अंग होता है अथार के मनुष्य में पाचन का कारे नहीं करता किंतु साकाहारी जनतु जैसे खरगोश और भी बक्री जितने भी साकाहारी का है ठीक और भी उन्हें में क्या करता है यह सीकम यह सीकम सेलूलोस का पाचन करता है सेलूलोस का पाचन करता है इतनी बात हमें डाजेशन इन सीकम में लिखनी पड़ेगी ठीक क्या लिखेंगे यह पार्ट है लार्जिस स्टाइंड का सबसे बले है डाजेशन इन लार्जिस स्टाइंड हैंडिंग जालेंगे पिर लिखेंगे digestion in seacum, digestion in seacum में आप यह बताएंगे कि सीacum ए मनुष्य में पाया जाने वाला एक प्रकार का अभुशेसी अंग होता है, अथार्तिय, साकाहारी जन्तुओं में पाया जाता है, अथार्तिय, खर्बोस, बक्री आधी में पाया जाता है, और सेललोस का पाचन करता है, उसके बार जो जितना food material होता है, वो large intestine के एनस में आता है, ठीक, इसको main मतलब digestion in large intestine, पार्ट क्या है इसका, एनस, ठीक, एनस, तो यह last part होता है, यहाँ पर आया हुआ जितना भी food material होता है, ठीक, कुछ विविन प्रकार के जो bacteria होते हैं, उनके दोरा भोज़ प्रदार्ड पूरी तरीके से liquidify हो जाता है, और phosphorus और भी बहुत सारे elements होते हैं, ठीक, जैसे कि calcium, ठीक है, phosphorus, इनस सब की presence में जो फूरा food होता है, वो क्या होता है, एनस, जो large segment होता है, उसके दोरा एस्क् पूरी प्रोसेस बताई, यहां पर लिखेंगे कि सीकम से आया हुआ भोज़ प्रदार्थ, एनस में जाकर रुपता है, और यहां पर भोजन का पूर्ण पाचन हो जाता है, यहां पर पाए जाने वाले प्रकार के bacteria और तत्तों की सायता से पूरा ही भोजन जो होता है, क्या होता है, पूर्ण रूप से क्या होता है, पाचन की क्रिया हो जाती है, और यहां पर आ करके पाचन की क्रिया समात होती है, और एनस के द्वारा पूरा जो अंडाइजस्टेबल फूर्ड होता है, पूरा जो अंडाइजस्टेबल, मतलब जो पाचन के योग नहीं होता है, वह प्रकार से पार्चन की क्रिया समाथ होती है लेकिन किया समझ के आ कि मैं सही बात से वह यह आओग ऊपना कैसे वह हम एक दो यहाद रहागा कि हम एक चीज बताएंगे खाल पे 이andraặc वह रिजा लिए मगा तो चालए सबसे पहले क्या होता है सबसे पहले डाइशन कहा होगा बकल कैविटी से इसोफाइगस इसोफाइगस से इस्टुमेट इस्टुमेट से डूदेनम इस्टुमेट से इलियम इलम से यह जो डाइशन होगा बेटा आएगा इस्टुमेट से से एनस में और प्रोबा प्रोसेश आएगा अगर यह फ्लोचार्ट अगर आप याद रखे तो याद रखें तो याद रखेंगस इस्टुमेट से इस्टुमेट से और यह लाज इंटेस्टाइन के एनस पार्ट पर खतम होती है तो बकल कैविटी में क्या था कि बहुत सारे एंजाइम थे उस एंजाइम की साहता से पाचन जो फूड मटेरियल आया है वो पूरी तरीके से मिक्स हो जाता था ठीक और जो एंजाइम होते थे वो बकल कैविटी को नम सफाइ यहां क्या होता था यहां पर कुछ तरंगे होती थी तरंगे होती थी तो बोजन को मतने का कारे करती थी जब भोजन मत जाता था उसमें बाई जाने बाजे गैस्टिस ग्लेंस होती थी और यह गैस्टिक ग्लेंस क्या करती से थी इत्स परकार किसी पाइज्टी थी कौन काण से सेंविट्स जयुट्व विंग मूकका करते थी तिति कर्ते टू टूट्व और यहां पर एसेल जो होता है एसेल क्या करता था भोजन को अमलिय माध्य में बदलता था ठीक भोजन को अमलिय माध्य में बदलता था यहां पर और कुछ एंजाइम होते थे ठीक जो प्रो रेनिन हो गया यह प्रो रेनिन और प्रो पेफसिन जो होते थे यह सक्रिय केशी दूब में कैसी का कम करता था वह 50 सारी चाहित थे च्राहिए वहां पर एंजासे इनचाइप थे थे प्रभप इनंगाईय book कीमो टर जाता था चैनल पापत थे जर्धी पर फूड माध्यम में बदल था यहां अंजाइम की साहता से पूरे माध्यम में बदलता है यहां यहां पागर माध्यम में बदलता था तो यहां पर में यह जाता है जब यह सब्सक्राइब आने के बाद जैसे सी कम कि क्या बात होती है सीप्सी कंब हो गया बार मि फ्रॉम एक एक प्रॉब जो जो होते हैं कि यह कभी हमारे पूर्वजों में एक्रिव था ठीक और आज वह क्या है कि अवसेसी अंगली के रूप में पाया जा रहा है इसका कोई प्रटीकुलर कारी नहीं होता लेकिन साहारी जन्तू जो होते हैं उसमें यह क्या करता है प्रोस्स यह प्रोस्स प्रोस्स जाता है जिसमें जो यह अपने राश्क प्रोस्स का पाचन कर दें यह प्रोस्स मल्होजिता का होता है जैसे है यह फूर मटेरियल जो बकल प्रोटीन का हो गया ठीक पैट्स का हो गया ग्लूकोस को जब सारी अब्जार्बेशन हो जाती है उसके बाद यहां पर पूर पाजन हो जाता है और जितना भी अंडाजिस्टेबल फूर्ड होता है वो निकल जाता है कि तरीके से यह प्रोसेस हो गया अगर एस फ्लॉचार्ड को याद रखेंगा तो पूरी दिमाग में ट्योरी याद रहेगी कि अच्छा बकल कैविटी में दो एंजाइम तो यह दिमाद में बन जाता है तो बेटा मेरे प्यारे बच्छों इस तरीके से इसका कुछ प्रॉसेस होता है करेंगी कि एसी मिलेशन का प्रॉसेस क्या होता है ठीक है तो फूर एस और सिमिलेशन के बाद रिस्पारेशन का चैप्तर इस्टार्ट होगा अगर आज की क्लास आपको समंग में आई हो तो अच्छी लगी हो तो इससे अन्य बच्चों तक पहुंचाए और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इसे पहुंचाएं और इसका अगर आज की पार्शला को समझ में आई हो तो इसे लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद